अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ali Rehman और आप देख रहे हैं Tutorials Town. आज की क्लास में हम देखेंगे कि कलर लुकअप्स क्या होते हैं। कलर लुकअप्स बेसिकली आपके ऐसे इफेक्ट होते हैं, लाइक आप जो अपने फ़ोन्स में कहीं पर पिक्चर्स पिक पिक कर रहे होते हैं, आप बहुत सारे कैमरे जो होते हैं मोबाइल फ़ोन के, उनके अंदर फीचर्स ऐड कर दिए गए हैं कि आप डिफरेंट टाइप्स के फ़िल्टर्स और इफ़ेक्ट्स लगा सकते हैं, अपनी जो इमेजेस हैं उनको बहुत अच्छा कर सकते हैं। लाइक आप कहीं इंस्टाग्राम पे पिक्चर लगा रहे हैं या आप कहीं, अब फेसबुक में भी ऑप्शन आ चुके हैं कि आप फेसबुक में अब अगर लाइव पिक्चर कैप्चर कर रहे हैं तो आपके पास वो फ़िल्टर्स मौजूद होते हैं, या आप किसी और बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिनके ज़रिए आप अपनी पिक्चर्स पे फ़िल्टर्स लगाते हैं। तो वैसे ही कुछ फ़िल्टर्स आपके Photoshop में मौजूद होते हैं जिनको हम कलर लुकअप्स कहते हैं, जो बेसिकली बनाए जाते हैं आपकी Adjustment Layers को यूज़ करते हुए। सो, अ, वो लुकअप्स जो होते हैं उनको हम एक और नाम देते हैं जिसको हम नाम देते हैं लट्स का। ठीक है, लट्स जो है वो आपके दूसरे सॉफ्टवेयर्स यूज़ करते हैं। आपकी जो वीडियोस होती हैं, लाइक आपके पास प्रीमियर होता है, आफ्टर इफेक्ट्स होता है, तो उसमें भी आपके लट्स यूज़ होते हैं ताकि आपकी वीडियोस की भी कलर बैलेंसिंग या कलर ग्रेडिंग कर ली जाए। अक्सर आपने जो मूवीज़ होती हैं उनके अगर आप बी टी एस देखें, जब वो मूवीज़ शूट हो रही होती हैं तो उनकी जो रॉ फुटेज होती है अगर आप उसको देखें तो उसके कलर्स बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, जबकि आप जो एक फाइनल मूवी आपके सामने नज़र आती है, जब आप एक फ़िल्म को देख रहे होते हैं या कोई मूवी देख रहे होते हैं, तो उस वक्त जो आपको मूवी नज़र आ रही होती है वो बिल्कुल अलग डिफरेंट कलर्स के साथ होती है। सो, मैं आज आपको कलर लुकअप्स अप्लाई करना बताऊंगा। वो इतना कोई बड़ा कोई साइंस नहीं है, लेकिन कलर लुकअप्स बनाते कैसे हैं, जो लट्स होते हैं, जो लुकअप टेबल्स होते हैं वो किस तरह से बनाए जाते हैं, वो हम आज की सेशन में देखेंगे। तो चलते हैं सॉफ्टवेयर की तरफ और देखते हैं कि लट्स किस तरह से बनाते हैं और उनको अप्लाई किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहले मेरे पास ये इमेज मौजूद है और इस इमेज पे मैं सबसे पहले कलर लुकअप्स लगाना चाहता हूँ। सो कलर लुकअप्स लगाने के लिए हम यहाँ से जाते हैं Adjustment Layers में और यहाँ पर एक एडजस्टमेंट लेयर होती है Color Lookup के नाम से, इस पर आप क्लिक कर देते हैं। सो इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर देखें डिफरेंट इफेक्ट्स हैं, जैसे आपके फ़ोन में होते हैं, आप सिंपल सेलेक्ट करते हैं तो वो यहाँ से जाके अप्लाई करके आपको एक नया इफेक्ट दे देता है। ये कैंडल लाइट है और इस तरह ड्रॉप ब्लू, इसी तरह मून लाइट का इफेक्ट होता है तो मून लाइट इफेक्ट आ जाएगा। इस तरह से आपको डिफरेंट वेरिएशंस बना के पहले से यहाँ दी गई हैं ताकि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। बस आप यहाँ से जाएं, पिक्चर उठाएं, आपको जो फिल्टर चाहिए। सपोज़ मैं जो है वो इसमें थ्री स्ट्रिप वाला जो है ये यूज़ करना चाहता हूँ लोग, तो मुझे ये वाली सही लगती है अक्सर इमेजेस पे, सो मैंने इसके ऊपर अप्लाई करवा दी। इसी तरह से नीचे और दूसरे फिल्टर्स हैं, अगर आप उसमें ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट में कोबाल्ट गोल्ड ब्लू कलर है और इस तरह से डिफरेंट वेरिएशंस में आपके पास एब्स्ट्रैक्ट है, डिवाइस लिंक्स हैं और यहाँ से आगे भी आपके पास ये मौजूद हैं। कलर नेगेटिव आप बनाना चाहते हैं, जो हमने लास्ट क्लास में इन्वर्ट्स में पढ़ा था, तो इन्वर्ट से भी कर सकते हैं और यहाँ से भी आपको कर सकते हैं।
ठीक है। सो ये पहले से बने हुए जो कलर लुकअप्स थे वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं Photoshop की तरफ से। अब मैं आपको बताऊंगा ये जो लट्स होते हैं, ये जो कलर लुकअप्स होते हैं, ये आप किस तरह से बनाते हैं और वापस Photoshop में आप इनको किस तरह से इंपोर्ट कर सकते हैं। सो मैं सिंपली इस इफेक्ट को ख़त्म कर रहा हूँ यहाँ से और मैं यहाँ पर एक इफेक्ट लगा, सही। ये वाला जो इफेक्ट था कलर लुकअप का भी मैंने इसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया। हमारी रॉ इमेज जो थी वो इस तरह की थी और मैं इस पर अब काम करता हूँ। सो आज से पहले तक जितने भी हमने, अ, Adjustment Layers पढ़ी हैं, मैं सिर्फ उन्हीं को यूज़ करूँगा और इसमें, अ, वो कलर लुकअप बनाऊंगा और then फिर हम वो किसी और इमेज पे अप्लाई करेंगे। सो ये मेरे पास एक इमेज है और इसके ऊपर मैं सबसे पहले जाके, अ, लेवल्स लगाता हूँ और लेवल्स लगाने के बाद मैंने इसका कलर जो था वो थोड़ा ब्राइट कर दिया, सही। लेकिन मैं इतना ब्राइट कलर इस पर लगाना नहीं चाहता हूँ, तो मैं यहाँ से जाता हूँ और इसको जाके मैं कर देता हूँ ओवरले, सही। ओवरले करने के बाद मैं इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर देता हूँ। तो ये इमेज कुछ ऐसी थी और अभी मैंने ऐसे कर दी, ओके। उसके बाद मैं यहाँ से जाके थोड़ा सा वाइब्रेंस ऐड करता हूँ इसकी स्किन के कलर को थोड़ा सा एडजस्ट करने के लिए, और मैं थोड़ा सा ब्लैकिश कलर यानी जो कलर्स थे वो मैं कम कर रहा हूँ इसमें से, और मैंने कुछ ऐसे इफेक्ट बना दिया। उसके बाद मैं जाता हूँ और यहाँ से मैं जो हूँ वो फ़ोटो फिल्टर हमने यूज़ किए थे, फ़ोटो फिल्टर लगा दिया और यहाँ से मैं इसमें थोड़ा सा जो डीप ब्लू कलर है वो मैं ऐड कर देता हूँ, उसकी इसके अमाउंट को मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ और प्लस इसका भी मैं ब्लेंडिंग मोड चेंज करके यहाँ से लीनियर डॉज और लीनियर डॉज की ओपेसिटी मैं डाउन कर देता हूँ, ठीक हो गया। और देन मैं लास्ट में जाके ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट लगाता हूँ और इस इमेज का थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट बढ़ा देता हूँ, ब्राइटनेस को थोड़ा सा गिरा देता हूँ, ठीक है। सो ये कुछ मैंने जो फिल्टर्स थे, जो इफेक्ट्स थे, वो मैंने फिल्टर्स, अ, जो Adjustment Layers थी वो मैंने इसके ऊपर अप्लाई कर दिया। मैं चाहता हूँ ये चार पांच जो भी मैंने Adjustment Layers लगाई हैं इनका मैं एक लुकअप टेबल बना लूँ, जो लट्स होते हैं वो बना दूँ और मैं इसको दूसरी वाली इमेज पे जाके कहीं पर अप्लाई करवा दूँ। एक काम मैं इसमें और कर देता हूँ, मैं यहाँ से फ़ोटो फिल्टर थोड़ा सा डिफरेंट लगाने की कोशिश करता हूँ। मैं यहाँ से जाके, अ, लाइक ग्रीन कलर मैंने इसमें ऐड करवा दिया ताकि, अ, सो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर जो था वो ऐड करवा दिया, या मैं सयान कलर, अ, ये जो मजेंटा कलर है ये वाला मैं ऐड करवा देता हूँ, ठीक है, ताकि जब मैं दूसरे लुकअप टेबल, अ, पे लगाऊं इसको तो आपको नज़र आए, समझ में आए कि हाँ ये अप्लाई हो भी रहा है या नहीं, ठीक है। सो अब इसको बनाने का जो कलर लुकअप बनाने का जो तरीका है वो ये है कि आप इन तमाम फिल्टर्स को सिलेक्ट करें और कंट्रोल जी से ग्रुप कर दें, ठीक है। और इसका नाम मैं कुछ रख देता हूँ मजेंटा फिल्टर मैंने इसका नाम रख दिया और इंटरप्रेस कर दिया। अच्छा, अब इस ग्रुप को मैं बनाना चाहता हूँ, जो लुकअप टेबल है वो मैं क्रिएट करना चाहता हूँ। सो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा फाइल में। फाइल में जाके आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट में जाके आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा Color Lookup टेबल का। जैसे ही आप Color Lookup टेबल बनाएंगे तो यहाँ पर ये आपसे पूछेगा कि कौन-कौन से फॉर्मेट्स में आपको बनाना है। सब कुछ ऐसे ही डिफ़ॉल्ट पे रहने दें। अ, यहाँ से जाके ओके कर दें तो आपसे जगह पूछ रहा है। सो मैं जगह इसको अपने जो डेस्कटॉप है उस पर सेव कर लेता हूँ एम फिल्टर के ही नाम से। तो ये मैंने यहाँ से जाके Color Lookup टेबल बना दिया। अच्छा, कभी-कभी, अ, Color Lookup टेबल बनाते हुए प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम ये होती है कि आपकी अगर पिक्चर बहुत ज़्यादा बड़ी है तो उसको आप इमेज साइज से लाके थोड़ा छोटा कर लें, देन फिर अगर Photoshop एरर दे रहा है तो आपको पिक्चर छोटी करनी पड़ेगी, एंड देन फिर आप जाके, अ, एक नया Color Lookup टेबल बनाएंगे तो वो बन जाएगा। ठीक है, सो मैंने ये वाली पिक्चर जो है इससे, अ, Color Lookup क्रिएट कर लिया। अब मैं एक नई पिक्चर, मेरे पास ये दूसरी इमेज है, इस दूसरी इमेज के ऊपर अभी जो मैंने लुकअप टेबल बनाया वो मैं क्रिएट करना चाहता हूँ, अ, मतलब मैं अप्लाई करवाना चाहता हूँ इसके ऊपर। सो उसका प्रोसीजर क्या होगा, सो मैं यहाँ से जाता हूँ और मैंने दोबारा से Color Lookup टेबल लगाया। तो Color Lookup लगाने के बाद आप क्या करेंगे, आप यहाँ से थ्री डी लट है इस पे जाके क्लिक किया मैंने और यहाँ से लोड थ्री डी लट इस पे जाके आप क्लिक करते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये बता रहा है कि ये आपके डेस्कटॉप पे, मैंने डेस्कटॉप में बनाया था, अ, तो यहाँ पर ये आ रहा है एम फिल्टर का नाम मैंने रखा था, तो मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इंसर्ट हो गया। सो ये पिक्चर देखें, इसमें हमने ये कलर्स रखे थे और इसमें ये कलर्स आ रहे हैं। सो इस तरह से आप ये जो भी लट होता है, आपसे कोई लट्स क्रिएट करवाता है, लाइक कोई वीडियोग्राफर है, कोई आपके पास कंपोजिटर है, वो आपसे लट्स क्रिएट करवाता है, तो आप बिल्कुल Photoshop पे लाके वो लट्स क्रिएट कर सकते हैं। सो ये थी आज की क्लास। आज की क्लास में हमने देखा कलर लुकअप्स क्या होते हैं और उन लुकअप्स को बनाया कैसे जाता है जिसको हम लट्स कहते हैं। सो होप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको जो नई वीडियोस हों वो मिल सकें। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।